तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट besan ke laddu. एक लड्डू को मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कितने दानेदार बने हैं। बनाना बहुत ही आसान है और इसे मैंने बनाया है बारीक बेसन से। बारीक वाले बेसन से हम एकदम दानेदार लड्डू कैसे बनाएं तो वीडियो में मैंने आपके साथ कुछ टिप्स शेयर किए हैं, तो आप मेरी पूरी वीडियो देखिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हलवाई जैसे दानेदार लड्डू। तो इसके लिए गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, डेढ़ सौ ग्राम मैंने desi ghee डाला है और अब हम डाल देते हैं दो सौ ग्राम बेसन। तो 200 ग्राम बेसन के लिए आप डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर ग्राम desi ghee का यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच सूजी। तो मैंने यहाँ पर बारीक वाला बेसन लिया है, इसलिए मैं यहाँ पर सूजी का यूज़ कर रही हूँ। तो वीडियो में मैं आपके साथ एक और तरीका शेयर करूँगी कि हम इसमें दाने कैसे क्रिएट करें। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे अच्छे से भून लेंगे। तो अगर आप यहाँ पर मोटा बेसन यूज़ कर रहे हैं तो आप सूजी को बिल्कुल स्किप कर दीजिए। तो गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसे भूनेंगे। तो अभी आपको ये थोड़ा टाइट लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे बेसन की भुनाई होने लगेगी ये बिल्कुल पतला सा हो जाएगा। तो इसे भूनने के लिए आप कोई भारी तले वाली कढ़ाई का यूज़ कीजिए या फिर आप नॉन स्टिक कढ़ाई भी ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा पतला होने लगा है, लेकिन अभी पूरी तरह से नहीं भुना है। इसे भुनने के लिए दस से बारह मिनट का समय लगेगा। तो गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा और ऊपर से इसका कलर लाइट रहेगा और नीचे से थोड़ा सा ये डार्क कलर का हो जाएगा। तो दस मिनट का समय हो चुका है। आप देख सकते हैं बेसन की भुनाई बहुत अच्छे से हो चुकी है, क्योंकि जब हम इसे पलटा रहे हैं तो इसमें से एकदम जाली से निकल रही है। आप देख सकते हैं इसी तरह से ये जालीदार बेसन चाहिए हमें। तो अब हम इसमें दाने क्रिएट करेंगे। तो थोड़ा सा मैं हाथों में पानी ले लेती हूँ और पानी इस तरह से बेसन पे छिटक देते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, केवल एक से दो छोटे चम्मच, और पानी डाल के हम इसे इस तरह से चलाएंगे। तो जैसे ही हमने इसमें पानी डाला है, आप देख सकते हैं इसके ऊपर झाग आने लगा है। तो अब हम इसे तब तक चलाएंगे जब तक इसके ऊपर जो झाग है ख़त्म नहीं हो जाता। तो ऐसे करने से लड्डुओं में बहुत अच्छे से दाने बनते हैं। जो हलवाई होते हैं वो भी इसी तरह से लड्डू बनाते हैं। तो एक बार आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो ये देखिए मैं इन सभी मैंने इन सभी चीज़ों को एक बार फिर से अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर का झाग भी ख़त्म हो चुका है और कुछ देर मैंने इसे और चला लिया है, करीब एक से दो मिनट के लिए। तो ये जो बेसन है परफेक्ट सिक के रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल देते हैं एक बर्तन में, ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तो आज मैंने आपके साथ दो तरीके शेयर किए हैं कि आप बारीक वाले बेसन से दानेदार लड्डू कैसे बनाएं। एक तो आप इसमें दो चम्मच सूजी डाल के इसे दानेदार बना सकते हैं और दूसरा यहाँ पर सीखने के बाद थोड़ा सा पानी छिटक के इसे दानेदार बना सकते हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं शक्कर का बूरा। मैंने यहाँ पर मार्केट वाला शक्कर का बूरा लिया है। इसी के साथ मैंने सात से आठ हरी इलायची का पाउडर लिया है। कुछ मैंने यहाँ पर बादाम की कतरन ली है और अब हम डाल देते हैं पिस्ते की कतरन। तो dry fruits totally optional है, अगर आप डालना चाहें तो ही डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो बेसन जब यहाँ पर गुनगुना रहे तभी हमें यहाँ पर शक्कर का बूरा ऐड करना है। गरम बेसन में आप बिल्कुल नहीं डालें, नहीं तो ये पूरी तरह से पतला हो जाएगा।
तो इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर लड्डू बनाना शुरू करेंगे। तो 200 ग्राम बेसन के लिए मैंने 200 ग्राम ही शक्कर का बूरा लिया है और 150 ग्राम मैंने घी डाला है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेते जाते हैं और इसे हाथों से लड्डू का शेप दे देंगे। बनाना बहुत ही आसान है, आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। और होली आ रही है, आप चाहें तो इसे होली पे बना सकते हैं। तो हाथों से हम इसे थोड़ा सा इस तरह से घुमा लेते हैं ताकि हमें इसकी प्रॉपर शेप मिले। ये देखिए इस तरह से। और सभी लड्डू हम यहाँ पर इसी तरह से बना के तैयार कर लेंगे। तो ये बहुत ही आसान तरीका है बारीक वाले बेसन से दानेदार लड्डू बनाने का। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिए। और अगर आप मेरी सभी रेसिपीज़ इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो वर्षा भावसार्स रेसिपीज़ पे विजिट कीजिए, वहाँ पर आपको मेरी सभी रेसिपीज़ इंग्लिश में मिल जाएगी। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। आपको और आपके पूरे परिवार को होली की ढेरों शुभकामनाएँ।